हेलो एवरीवन, मैं विवेक रावत आप सभी का Adda247 के CLAT and others law entrance exam platform पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चों, एक month approx 1 month rest है आपके CLAT के एग्जाम के होने में। तो क्या बच्चा लास्ट के एक मंथ में प्रिपरेशन करके क्या हम CLAT को क्रैक कर सकते हैं? क्या तोड़ा जा सकता है CLAT को? और क्या बच्चा एनएलयू का जो सपना है वो पूरा किया जा सकता है? आइए इस बात पे डिस्कस करेंगे। बिल्कुल 100% किया जा सकता है अगर आप राइट डायरेक्शन में, राइट टाइम मैनेजमेंट के साथ राइट डिसीजन लेते हैं और राइट प्रिपरेशन करते हैं तो 100% ये आपका सपना अभी भी आप एनएलयू में जा सकते हैं। और इसका क्या सीक्रेट है मैं लास्ट में बताने वाला हूं, किस तरह से आप, अ, जो बिल्कुल जिस राइट डायरेक्शन में प्रिपरेशन कैसे करेंगे, क्या देखना है, कैसे देखना है। इन शॉर्ट्स आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सर इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। CLAT का पेपर आपको पता है कि थर्ड ऑफ दिसंबर को होने वाला है बच्चा। सबसे पहले थर्ड ऑफ दिसंबर को आपका CLAT का पेपर होने वाला है और नवंबर तक इसके एडमिट कार्ड लास्ट तक अभी बच्चा रिलीज कर दिए जाएंगे। मतलब आपको अपने सेंटर की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। आपको पता है CLAT का पेपर बच्चा नया नया पैटर्न चेंज हो रखा है। 150 की क्वेश्चन की जगह 120 क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जिसमें quant, reasoning, legal, current affair और आपका इंग्लिश वगैरह। दूसरा पॉइंट सर, एक मंथ है। अब सर हमें कुछ ऐसा बताइए जिसका हमारा टारगेट बिल्कुल फिक्स रहे, हम डाइवर्ट ना हो, हमारी प्रिपरेशन की डायरेक्शन बिल्कुल परफेक्ट हो, हमें ये प्रॉब्लम ना हो कि कुछ ऐसा हो कि सर राइट डायरेक्शन में राइट स्ट्रेटेजी। इसके लिए सबसे पहले हम एक नजर डालते हैं कि क्या कितने टॉपिक्स, क्या कितने मार्क्स का आ रहा है, ये देखना बहुत जरूरी। आइए देखिए इसमें नंबर वन, अगर मैं बात करूं क्या कितने मार्क्स का आ रहा है, इंग्लिश, सबसे पहले इंग्लिश की बात करते हैं। 22 से अप्रॉक्स 26 क्वेश्चन आने वाले हैं, 20% वेटेज रहने वाला है। करंट अफेयर इंक्लूडिंग जीके की बात करें, 28 से 32 क्वेश्चन आने वाले हैं, अप्रॉक्स 25% वेटेज रहने वाला है। लीगल रीजनिंग की बात करें, 28 से 32 क्वेश्चन आने वाले हैं, अप्रॉक्स 25% वेटेज रहने वाला है। लीगल रीजनिंग की बात करें, 22 से 26 की बात आने वाले हैं, 20% वेटेज रहने वाला है। और अगर क्वांटिटेटिव टेक्निक्स की बात करें, 10 से 14 क्वेश्चन आने वाले हैं, अप्रॉक्स 10% वेटेज रहने वाला है। इसी को अगर मैं आपको पाई चार्ट में दिखाऊं बच्चा, तो ये आप सामने देख सकते हैं पूरा कितना कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन कहां कहां से लगभग अप्रॉक्स पूछे जाते हैं। ये आपके सामने पाई चार्ट में सब कुछ क्लियर है। लीगल रीजनिंग, लीगल आपका, logical reasoning, English, CA, GK और क्वांटिटेटिव। सर आप ये क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि बच्चा बहुत जरूरी है प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले हमें किस पर, अभी टाइम बहुत कम है, हमें किस पर फोकस करना है, कितना फोकस करना है, कितना पढ़ना है, ये बहुत जरूरी है। तो सीधी की बात करें, सबसे पहले अगर आप चाहते हैं कि एक मंथ की स्ट्रेटेजी क्या होने वाली है आपकी, कुछ ऐसा बताइए जिससे सर एक मंथ में प्रिपरेशन स्टार्ट करके पूरी की जा सके। तो नंबर वन, पहला पॉइंट फोकस करिए, पहला चीज आपको 26 अक्टूबर से अगर आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले लीगल वीडियो को देखने हैं। सर ये वीडियो कौन से देखने हैं, आप कौन सी वीडियो की बात कर रहे हैं? जो मैं वीडियो अभी आपको लास्ट में बताने वाला हूं, केवल वो वीडियो देखिए और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। फालतू में इधर उधर डाइवर्ट नहीं होना है, सीधा राइट डायरेक्शन में चलना है। तो एक वीक तक 26 से 31 के बजे बच्चा ये लीगल की सारी वीडियो निपटा दो, स्पीड से देखो, सारी वीडियो आपको एक साथ मिल जाएंगी। क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है सब एक साथ। लाइव क्लास का भी टाइम नहीं, अब वैसा टाइम नहीं है कि आप पूरी लाइव क्लास लेके बैठे या आ, कोई भी फैकल्टी आपको बहुत स्लो पढ़ा रहा है फिर आप उसको पढ़े, इतना टाइम नहीं है। सीधा देखो, कंप्लीट वीडियो पैकेज के फॉर्म में हो। सर सारी आ, मेरा मेरा टारगेट है 10 से 15 वीडियो देखनी, 2x की स्पीड से फटाफट देखिए। नोट करने का भी टाइम नहीं है, केवल डाउनलोड कर लो पीडीएफ और फटाफट उस पर टिक करते चले जाइए, प्रिंट करा लिए। एक नवंबर से 6 नवंबर के बीच में बच्चा आप इंग्लिश को कंप्लीट करेंगे, सारे गो थ्रू हो जाएंगे सारी वीडियो से। ये वीडियो कहां मिलेगी? ये वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, मैं आगे बताने वाला हूं ये वीडियो कहां मिलेगी। 7 नवंबर से 13 नवंबर के बीच में, टाइम कम है, जितना भी आप देख पाएंगे केवल इसके बीच में देख पाएंगे, बात के लिए वीडियो नहीं छोड़नी है। दूसरा, 7 नवंबर से लेकर 13 नवंबर के बीच में बच्चा कंप्लीट रीजनिंग को निपटाना, जो भी लॉजिकल रीजनिंग है पूरी निपटा दो फटाफट, सारी वीडियो टारगेट करिए, 20 से 25 30 जितनी भी वीडियो हो फटाफट निपटाइए। कहां मिलने वाली है मैं आगे बताऊंगा। 14 नवंबर से लेकर 21 नवंबर के बीच में कंप्लीट करंट को निपटाना, 7 दिन बहुत होता है। एक दिन का, वन डे का अगर आप 10 से 15 आवर्स की स्टडी मान के चलिए करनी पड़ेगी, 10 से 15 घंटे आपको बच्चे स्टडी करनी पड़ेगी। और 22 नवंबर से 27 नवंबर तक ठीक है पूरा पूरा क्वांट, और जो इसके बाद दिन बचेंगे 27 से लेके 4 से 5 दिन, फिर आप सारा सारा सब्जेक्ट का एक एक दिन रिवीजन के लिए रखिए। सर ये तो आपने बताया कि ये पूरा करना है, वीडियो देखनी है, सर ये आएंगी कहां से, वीडियो देखनी कहां से, प्रैक्टिस करनी है, वीडियो देखनी है और मोटिवेटेड रहना है। लेकिन ये वीडियो कौन सी बात कर रहा है, आइए बात करते हैं नंबर 1। सबसे पहले जो क्लैट प्री बूस्टर है, इसके अलावा इस समय कुछ नहीं करने की नीड है, कुछ भी नहीं करना है, केवल क्लैट का प्री बूस्टर देखना है। सर इसमें क्या मिलने वाला है? लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से 50 मॉक टेस्ट मिलने वाले हैं। जब आप वीडियो देखेंगे आप खुद ही मॉक भी देंगे 30 क्लैट के, और आप जानते हैं आईलेट के पेपर 7 दिसंबर को भी है, तो वो भी देना है। दूसरी बात सर, रिकॉर्डिंग है, सारे जो हमारे अचीवर्स प्लस बैच है उसकी रिकॉर्डिंग है, तो आपको कोई भी कन्वर्ट नहीं होना, डाइवर्ट नहीं होना। दूसरा सर, इसके और भी आप फीचर देख सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त तरीके से आपके लिए, केवल आपको ये देखनी है, आपको सारी क्वांट की वीडियो मिल जाएंगी, सारी इंग्लिश की ग्रामर या इंग्लिश पूरे लीगल की और आपकी रीजनिंग की, तो इसके अलावा कुछ नहीं। अगर आप चाहते हैं कि सर मैं बुक से भी प्रैक्टिस करूं या मेरे पास बुक भी हो सर जो आगे भी मेरे काम आए, तो आप क्लैट बूस्टर प्लस भी ले सकते हैं। बूस्टर प्लस में बच्चा आपके साथ ये क्या है, बुक इसमें ऑलरेडी फ्री है, तो इसको कैसे एनरोल करना है, बुक में क्या है बच्चा, पूरे कॉम्प्रहेंसिव थ्योरी है, जो भी लैंडमार्क जजमेंट है, आपके 850 प्लस पैसेज हैं, लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से है, पीवाईक्यू भी इंक्लूडेड है, सबसे ज्यादा वैल्यू रखता है पीवाईक्यू।
दूसरा, मार्केट में आप केवल पीवाईक्यू पीवाईक्यू देखें तो ये भी बहुत कॉस्टली होता है। तो बात करते हैं सर कैसे है। देखिए इस CLAT बूस्टर में 54 ई बुक्स भी मिल रही हैं, प्लस 54 टेस्ट सीरीज भी मिल रही हैं और 239 की अच्छे से क्लासेस हैं आवर्स की, है ना। ये कैसे यूज करना है ये कोड लगाकर मैं आपको आगे बताऊंगा। चलिए अब मैं सीधा आपको बताता हूं कि अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले क्रोम पर जाना है या फिर किसी भी गूगल ब्राउजर पर जाएंगे आप और डालेंगे Adda247। सबसे पहला पहले ही लिंक पे क्लिक कर देंगे बच्चा और सबसे ऊपर आ जाएंगे ऑल कोर्सेज। जैसे ही ऑल कोर्सेज में जाएंगे, अंडरग्रेड जाएंगे, यहां दिख रहा है आपको Law Entrance Exam. जैसे ही आप Law Entrance Exam में जाएंगे CLAT में आ जाना। सबसे पहला CLAT, CLAT booster, CLAT pre booster सबसे परफेक्ट है बच्चा आपके लिए। इतना प्राइस बिल्कुल भी पे नहीं करना। देखिए 154 ई बुक्स मैं आपको दिखाता हूं, देखना ये सारी ई बुक्स है, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम आई तो ई बुक से हेल्प मिल सकती है। 54 टेस्ट सीरीज है सारी, आईलेट की अलग है, टॉप अचीवर्स अलग है, जो मॉक एनालाइज है वीडियो वाली वो अलग है। तो आपको सीधा सीधा जाना है और ये इस समय प्रिपरेशन Y696 आपको अप्लाई करना है। ये देखिए कितने जबरदस्त, केवल 2760, 27 कितना क्या बताया Y696, केवल 2760 पर। और अभी यही नहीं, आपको इस पे 1% का और बेनिफिट मिलने वाला है यदि आप जाएंगे ऐप के थ्रू। दूसरा बच्चा, सर मुझे तो बुक्स भी चाहिए, कोई बच्चा बोले सर मुझे बुक्स भी चाहिए, तो आपको सीधा सीधा यहां आना है, CLAT पे जाना है और प्री बूस्टर प्लस पे जाना है। इसमें आपको बुक भी मिलने वाली बच्चा, देख रहे हैं एक बुक यहां मिल रही है। तो कोड आपको वही अप्लाई करना है। कोड अप्लाई करने से आप मेरे साथ कनेक्ट हो जाते हैं Y696। जैसे ही अप्लाई करेंगे 3220, तो इसमें आपका बुक भी इंक्लूड है। आई होप आप इस, अगर आप इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं बच्चा 100% सिलेक्शन है। मैं एक बार दोबारा बता दूं, अगर आप केवल इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं बच्चा, ये प्लान अगर आप देखते हैं तो सिलेक्शन अभी भी हो सकता है। ये प्लान आपको फॉलो करना है, ठीक है, 26 अक्टूबर से लेके आपका 27 नवंबर तक। चलिए आई होप आप इसको बहुत अच्छे समझेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो कौन कौन बच्चा है जो इस बार एनएलयू में जा रहा है। एक महीने में प्रिपरेशन करके भी आप जा सकते हैं। एक बार कमेंट चाहिए सर मुझे एनएलयू जाना ही है। Okay, tata, bye bye.